हेलो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम किस तरीके से हमारे मोबाइल में स्टोरेज मैनेजमेंट कर सकते हैं। दोस्तों हम जानते हैं कि मोबाइल का स्टोरेज चाहे कितना भी हो, ये एक लिमिटेड होता है, अनलिमिटेड तो नहीं होता है। हम ऑलवेज लाइफ टाइम जो है हमारी सारी फाइल को इसमें इस, इसमें स्टोर करके नहीं रख सकते, कहीं ना कहीं तो इसे हमें कॉपी करना होता है। हमारे मोबाइल में बहुत सारे अलग अलग टाइप के फाइल्स होती हैं, ऑडियो ऑडियो फाइल होती है, वीडियो होती है, फ़ोटोज़ होते हैं, डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट्स होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा मोबाइल तो एक लिमिटेड स्टोरेज हमें प्रोवाइड करता है, लेकिन अगर हम इसे लाइफ टाइम हमारे साथ रखना चाहें तो वो कैसे पॉसिबल है। दोस्तों देखिए, मोबाइल के अंदर बहुत सारी फ्री की फैसिलिटीज़ होती हैं और बहुत सारी ऐसी सर्विसेज होती हैं जो फ्री में हमें प्रोवाइड की जाती हैं, लेकिन जिन्हें हम नहीं जानते। दोस्तों गूगल की तरफ से हमें बहुत सारे फ्री एप्लीकेशंस, फ्री सर्विसेज जो है वो दी जाती हैं, जिसमें से एक बहुत ही अच्छी सर्विस है जिसे हम गूगल फ़ोटोज़ के नाम से जानते हैं, और एक होता है जी ड्राइव जिसे गूगल ड्राइव भी कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर मैं आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम किस तरीके से हम हमारे मोबाइल का स्टोरेज मैनेजमेंट करें। हम जानते हैं कि एक लिमिटेड टाइम तक के डेटा स्टोर होने के बाद कभी ना कभी तो हमें स्टोरेज फुल का मैसेज देखने को मिल जाता है। तो ऐसे में हम किस तरीके से उसे अवॉइड करें, हम किस तरीके से वो सेटिंग करके रखें हमारे मोबाइल में ताकि स्टोरेज फुल का मैसेज हमें कभी देखने को ही ना मिले, यानी वो अपने आप जो है वो मैनेज हो जाए। तो ये किस तरीके से पॉसिबल है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहली बात तो हम फ़ोटोज़ और वीडियोस को किस तरीके से ऑटोमेटिक मैनेज करें और गूगल ड्राइव में हमारे डॉक्यूमेंट फाइल को किस तरीके से मैनेज करें। पहले फ़ोटोज़ और वीडियोस के लिए हम गूगल फ़ोटोज़ का इस्तेमाल करेंगे। इसमें मैं आपको ऑटोमेटिक सेटिंग बताने वाला हूं और किस तरीके से उसे सेटअप करना है। आप वीडियो को कंप्लीट देखिए, इसके अंदर मैंने आपको कंप्लीटली अच्छी तरीके से समझाया है। अगर आप इसे सेट कर दोगे तो ये लाइफ टाइम आपके लिए वर्क करेगा और कभी भी आपको इसको देखने की ज़रूरत रहेगी नहीं। या ना एक बार आप सेट कर दो तो ये अपने आप ही सारी चीज़ों को मैनेज करेगा। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो ये है कि हम गूगल फ़ोटोज़ गूगल फ़ोटोज़ के अंदर हमारे फ़ोटोज़ और वीडियो को किस तरीके से मैनेज हम करेंगे। दोस्त दोस्तों देखिए यहाँ पर इसके अंदर सबसे पहली बात तो ये है, जब हम ईमेल अकाउंट बनाते हैं जीमेल पर तो गूगल की तरफ से हमें फिफ्टीन जी बी का free storage दिया जाता है। ये पर अकाउंट होता है, ये पर ईमेल अकाउंट होता है, ठीक है। ये सारी सर्विसेज के लिए कॉमन होता है, यानी जो भी स्टोरेज आप गूगल ड्राइव पे स्टोर करोगे, जो भी स्टोरेज, जो भी फाइल्स आपकी आप गूगल फोटोज़ पे स्टोर करोगे, तो ये कॉमनली फिफ्टीन जी बी का फ्री डेटा हमें दिया जाता है। ये पर अकाउंट होता है। ईमेल अकाउंट आप कितने भी बना सकते हो और इसका हम बोलेंगे कि हर हर एक ईमेल अकाउंट पर फिफ्टीन जी बी का डेटा जब हमें मिलेगा तो ऐसे में हम देखिए मल्टीपल अकाउंट्स बना लेंगे और सभी पे फिफ्टीन फिफ्टीन जी बी का डेटा हमें मिल जाएगा। जिसे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर हमें जो है वो अनलिमिटेड स्टोरेज जो है वो मिल रहा है, यानी इसकी कोई लिमिट नहीं है। लाइफ टाइम हम हमारे सारे ही फोटोज़ और वीडियो जो इंपॉर्टेंट है और जो हमारी डॉक्यूमेंट फाइल्स है वो सारी लाइफ टाइम स्टोर करके रख सकते हैं और ये काफ़ी सेफ भी है।
ठीक है, अभी गूगल फ़ोटोज़ के अंदर एक सेटिंग होती है कि हम किसी हमारे मोबाइल के फोल्डर को इसमें ऑटो लिंक कर सकते हैं। यानी यहाँ पर जैसे हम हमारे गूगल फ़ोटोज़ में सेटअप कर लेंगे, जैसे दोस्तों देखिए यहाँ पर अगर आपके मोबाइल में गूगल फ़ोटोज़ नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसे हमें किसी ईमेल अकाउंट से, जो भी हमारा ईमेल अकाउंट है, इसे साइन इन कर लेना होता है। साइन इन कर लेने के बाद हमें इसमें एक फैसिलिटी दी जाती है ऑटो सिंक की। यानी यहाँ पर ऑटो सिंक अगर आप ऑन रखोगे तो इसमें क्या होता है कि यहाँ पर जैसे ही आप कोई नया फोटो निकालोगे, कोई वीडियो आप कैप्चर करोगे तो ऐसे में क्या होगा कि वो अपने आप उससे सिंक कर देगा हमारे गूगल फोटोज़ पर, यानी वो अपने आप अपलोड हो जाएगा। ठीक है, एक अच्छी फैसिलिटी इसके अंदर ये है कि हम अपनी चॉइस से कोई फोल्डर डिसाइड कर सकते हैं हमारे मोबाइल में, ताकि उस फोल्डर के ही जो मैटर है हमारा, जो भी हमारे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हैं, वो हमारे हम बोलेंगे कि गूगल फ़ोटोज़ पर अपलोड हो। ठीक है, अब ये कैसे करना है, किसी एक पर्टिकुलर फोटो, किसी एक पर्टिकुलर फोल्डर को किस तरीके से गूगल ड्राइव पे, सॉरी गूगल फोटोज़ पर हमें ऑटो लिंक करना है, पहली चीज़ तो हम ये देखने वाले इस वीडियो के अंदर। और किस तरीके से हमारे डॉक्यूमेंट फाइल्स को, जो अदर फाइल्स होती है फोटोज़ और वीडियोज़ को छोड़कर, उसे किस तरीके से गूगल ड्राइव पर अपलोड करना है। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें हम स्पेशली इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं प्रैक्टिकली। तो चलिए मैं आपको मोबाइल स्क्रीन की तरफ ही बताता हूँ किस तरीके से इस चीज़ को प्रैक्टिकली करना है।
दोस्तों यहाँ पर आप फ़ोटोज़ और ड्राइव दो आइकॉन देख सकते हैं। फ़ोटो यहाँ पर इस तरीके से हैं और यहाँ पर फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हम अपलोड करेंगे। और यहाँ पर जो हमारा जी ड्राइव है, गूगल ड्राइव है, यहाँ पर हमारे अदर डॉक्यूमेंट, अदर फाइल जो है वो हम स्टोर करेंगे। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको मैनुअली बताता हूँ किस तरीके से इसे, इन दोनों एप्लीकेशन पर हमें हमारी फाइल्स को अपलोड करना होता है। और मैं आपको जो ऑटोमेटिक सेटिंग है गूगल फ़ोटोज़ और गूगल फ़ोटोज़ की, वो इसके बाद में आपको बताता हूँ। तो सबसे आसान तरीका इसका ये है कि यहाँ पर जो भी चीज़ आप इसे इस पर अपलोड करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं एक फ़ाइल ले लेता हूँ, कोई भी एक्स वाई जेड एक फ़ाइल मैं लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पर एक मेरी एक थंबनेल की फ़ाइल है। अगर मैं चाहता हूँ कि इसे मैं गूगल फ़ोटोज़ पर अपलोड कर दूँ, तो यहाँ पर हम शेयर पर जाएंगे। ओपन करने के बाद हमें शेयर करना है और अपलोड टू फ़ोटोज़ पर टैप करना है। यहाँ पर जो भी आपका ईमेल अकाउंट आप जिस पर अपलोड करना चाहते हो वो नीचे से इसे सिलेक्ट करना होगा हमें और उसके बाद इसे कर देना है अपलोड। ये तरीका है मैनुअल अपलोड का। यानी अब अगर आपका ऑटो अपलोड ऑफ है, यानी आप किसी भी फाइल को ऑटो अपलोड नहीं करना चाहते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं फ़िलहाल मैंने कर रखा है। फ़ोटोज़ पर अगर हम जाते हैं, यहाँ पर मेरा आइकॉन है, देखिए यहाँ पर टीपी लिखा हुआ है Technical Point का। तो जो लोगो है इसमें जो क्लाउड का साइन है उस पर क्रॉस का साइन बना हुआ है, यानी ये हमारा जो हम बोलेंगे कि ऑटो अपलोड है ये ऑफ है। मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से करना है। देखिए यहाँ पर जो फाइल हमने अपलोड किए हैं वो यहाँ पर परमानेंटली स्टोर हो गया, जब तक कि हम इसे डिलीट नहीं करेंगे ये यहाँ पर हमें हमेशा के लिए स्टोर हमने कर दिया। सेम उसी तरीके से हमें गूगल ड्राइव पर भी करना होता है। जैसे कि कोई भी फाइल मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर एक फाइल है, इस जिस तरीके से मैं आपको इस इमेज का बता रहा हूँ तो उसी तरीके से कोई भी डॉक्यूमेंट फाइल जहाँ पर भी आपकी रखी है उसको आप सिलेक्ट कीजिए मल्टीपल फाइल्स को भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक ही वक्त में एक ही हो। जो भी आपको फाइल अपलोड करना है उसे सिलेक्ट कर लीजिए, शेयर करना है उसके बाद सेव टू ड्राइव पर टैप करना है। अगर आपने फर्स्ट टाइम इसे इंस्टॉल किया है तो इसे परमिशन भी अलाउ करनी होगी हमारे स्टोरेज को एक्सेस करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको किस फोल्डर में उसे सेव करना है वो सिलेक्ट कर लेना है। साथ ही यहाँ पर अकाउंट किस अकाउंट पर है वो फाइल को अपलोड करना है वो सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद कर देना है सेव। जैसे आप सेव करोगे तो यहाँ पर ये फाइल जिस जिसको हमने किया अपलोड किया है ये जी ड्राइव पर हमारी परमानेंटली सेव हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से हमें मैनुअली करना होता है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से हमें इसे ऑटोमेटिक सेट करना है। जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि यहाँ पर कोई भी एक फोल्डर को हम यहाँ पर सेट कर सकते हैं ऑटो अपलोड के लिए। तो अभी उसको कैसे करना है, तो इसके लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पर गूगल फोटोज़ को ऑन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर राइट टॉप कॉर्नर पर जो लोगो है हमारा, इस पर हमें टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे ऑप्शंस तो बहुत सारे हैं। यहाँ पर हमें सेटिंग में आना है, फोटोज फोटो सेटिंग्स में आना है। उसके बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कि auto sorry backup and sync off है, इसे ऑन करना है। ये इसे ऑन करने के बाद ही ये सेटिंग्स आती हैं, ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इसे ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद नीचे की तरफ आप देख सकते हैं बैकअप डिवाइस फोल्डर्स, यहाँ पर हमें टैप करना है। जैसे ही हम टैप करेंगे हम देखेंगे बहुत सारे फोल्डर जो हमारे डिवाइस में प्रेजेंट है वो यहाँ पर हमें नज़र आएंगे। तो अभी हमें क्या करना है दोस्तों, देखिए यहाँ पर हमें एक कोई भी फोल्डर एक नया बना लेना है हमारे डिवाइस में और उसे यहाँ पर आकर ऑन कर देना। जैसे कि एक एग्जांपल के तौर पर मैं जैसे कि बोर्ड नाम का एक यहाँ पर एक फोल्डर है मेरा, तो मैं इसको उसको यहाँ पर कैसे इस तरीके से ऑन कर लूँगा। तो अभी क्या होगा कि यहाँ पर हमें क्या करना होगा कि जब भी कोई फाइल हम यहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं ऑटोमेटिक, तो हम इसमें बोर्ड नाम के फाइल बोर्ड नाम के फोल्डर में उस फाइल को मूव कर देंगे या कॉपी कर देंगे। मूव करोगे तो बेहतर रहेगा। तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पर वो इस फोल्डर में आने के बाद जो है वो ऑटोमेटिक सिंक हो जाएगा, हमारे जी ड्राइव पर आ जाएगा। इसके बाद और एक चीज़ हमें करनी होती है यहाँ पर, जैसे आप यहाँ पर इसे अपलोड कर दोगे तो यहाँ पर इसके अंदर हमें सेटिंग पूछी जाती है कि आपको free up space, यानी जो आपने फाइल अपलोड कर दी है तो क्या इसको आपको उसका स्पेस यानी उस फाइल को आपके डिवाइस से रिमूव करना है क्या। तो यहाँ पर दोबारा हम जब इस फोल्डर पर टैप करेंगे, इस आइकॉन पर टैप करेंगे तो देखिए यहाँ पर free up space है। free up space पर जैसे आप टैप करोगे तो यहाँ पर आपको नज़र आएगा कितना एमबी का फाइल या जो भी आपका जीबी का फाइल है वो अपलोड हो चुका है और जिसे आप आपके डिवाइस से, आपके मोबाइल से इरेज करना चाहते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट होता है, जितना आप आपके मोबाइल को फ्री रखना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसे फ्री अप, यहाँ पर जो भी आप जैसे फोर्टी जी एम बी आ गया, ये बढ़ते रहेगा। अभी ऑटो अपलोडिंग शुरू है, इसके लिए यहाँ पर जितना फाइल हमारा या फोटो जो भी हमारे डॉक्यूमेंट्स है वो सारे हमारे फ़ोटोज़ पर अपलोड हो जाएंगे, यानी स्पेशली फ़ोटोज़ और वीडियोज़। तो जब फ़ोटो अपलोड गूगल फ़ोटोज़ पर अपलोड हो जाएगा तो यहाँ पर वो बताता रहेगा हमें कि इतना स्पेस आपको फ्री करना है क्या, यानी आपका वो सक्सेसफुली क्लाउड स्टोरेज पर चला गया है, वो परमानेंटली वहाँ पर अवेलेबल है। तो अगर आप, आप इसके आपके डिवाइस से इसे रिमूव कर भी देते हो तो भी वो आपके पास अवेलेबल रहने वाला है। तो यहाँ पर इसे आप free up space कर लीजिए। इसमें क्या होगा कि आपका डिवाइस जो है वो खाली होता रहेगा, तो जितनी भी आपकी फाइल्स अपलोड हो जाएगी इस तरीके से हम उसे बहुत ही आसानी से यहाँ से आपके डिवाइस से भी इरेज कर सकते हैं। तो ये है ऑटोमेटिक सेटिंग, यानी एक फोल्डर बनाकर उसमें हमें मूव करना है, ऑटो अपलोड को ऑन, ऑटो अपलोड को ऑन रखना है ताकि हमारा सिलेक्टेड फोल्डर के ही जो फाइल्स है वो अपलोड हो, बाकी ना हो। इसे आपको चेक भी करते रहना है क्या स्टोर हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। तो इनके साथ, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम, हम या तो फिर कोई और जाने अनजाने में इसे ऑन कर देता है, तो अगर हम अब सारी फाइल्स और फोल्डर को अपलोड के लिए ऑटो अपलोड के लिए लगा देंगे तो हमारा इंटरनेट पैक बहुत तेज़ी से खर्च होता है, क्योंकि अगर अच्छा नेटवर्क आ रहा है तो ये काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर हमारे डेटा को खर्च करेगा। तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। तो कुछ इस तरीके से होता है ये ऑटो अपलोड। और मैनुअली भी मैंने आपको बताया, ऑटोमेटिक भी बता दिया, आप इसे करके देखिए। इसको मैनेज करने में आपको कोई भी दिक्कत अगर आती है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है जो भी चीज़ मैंने आपसे शेयर की आपको अच्छी लगी होगी। आप इसे करके देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अगर आप इस तरीके से कर रखेंगे तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको स्टोरेज का, फुल स्टोरेज का मैसेज कभी भी देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों वीडियो बनाने के लिए काफ़ी मेहनत लगती है, तो प्लीज़ आप वीडियो, वीडियोज़ को लाइक जरूर, ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि यार लाइक करने में आपका तो कोई नुकसान नहीं है। और मैं आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो हर एक वीडियो में देने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो को अब तक के अगर आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और अगर आपने अब तक के आपके ही टेक्निकल चैनल Technical Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी कोई एक नया वीडियो इस चैनल पर आए तो आपको इसका मैसेज मिले और आप उस वीडियो को देखकर अपने नॉलेज को बढ़ा पाए। तो दोस्तों जल्द ही मिलेंगे एक नए और बहुत ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल टॉपिक के साथ। तब तक के good bye and take care.